देश का नौजवान रोजगार के लिए लालायित है, मगर दिल्ली की सरकार नौजवानों को रोजगार देने में विफल रही है। उन्होंने वादा किया था, चुनाव मैनिफेस्टो निकाल दीजिए, उन्होंने वादा किया था कि दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे, दो करोड़ युवाओं को। मैं हिंदुस्तान के हर कोने में जाकर पूछती हूँ कि कोई नौजवान मिल जाए जिसे दिल्ली की सरकार ने रोजगार दिया हो। देश के किसी कोने में कोई नौजवान नहीं मिल रहा जिसे दिल्ली की सरकार ने, भाजपा सरकार ने रोजगार दिया हो। क्या ये झूठी बातें करने वालों पर भरोसा कर सकते हैं? नौजवान का भविष्य ना हो, माताएं बहनें सुरक्षित ना हो, किसान बेहाल हो, और फिर भी ये भाजपा वाले, अरे इनकी वोट मांगने की हिम्मत कैसे होती है, मुझे तो ये समझ नहीं आता, मुझे ताज्जुब होता है। अरे बेशर्मी की कोई हद तो होती है। ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कह रही हूँ, ऐसा तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं। आपको यकीन नहीं है तो आप खुद ये फुटेज देख सकते हैं, मैं आपके चैनल को देती हूँ, आप बिल्कुल इस पर जाएं बाकायदा और इसको अपने चैनल पर भी चलाएं। ये फुटेज हर पब्लिक मीडिया पर उपलब्ध है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने खुद ये बात अपने मुखारविंद से 2014 में कही थी,
देश के नौजवान रोजगार के लिए लालायित हैं, दिल्ली की सरकार रोजगार देने में विफल गई है। उन्होंने वादा किया था, चुनाव मैनिफेस्टो निकाल दीजिए। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में हमारी सरकार बनेगी तो हम एक करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे, एक करोड़ नौजवानों को। मैं हिंदुस्तान में जाकर के हर कोने में पूछता हूं, कोई नौजवान है मुझे बताएं कि दिल्ली की सरकार ने रोजगार दिया है। हिंदुस्तान में कोई नौजवान नहीं मिल रहा जो कहता हो कि दिल्ली की सरकार ने उनको रोजगार दिया है। क्या ये झूठे वादे करने वालों पर भरोसा कर सकते हैं? उनकी झूठी बातों पर भरोसा कर सकते हैं? नौजवानों का भविष्य न हो, माताएं बहनें सुरक्षित न हो, किसान बेहाल हो, और फिर भी कांग्रेस वाले उनकी वोट मांगने की हिम्मत कैसे होती है? मुझे तो यही ताज्जुब होता है। अरे बेशर्मी की कोई हद तो होती है।
और मैं तो उसी पर बात कर रही हूँ, और मैं तो उसी पर आज खुद एक युवा होने के नाते, युवाओं के साथ संपर्क में आने के नाते, युवाओं की बातें सुनने के नाते, युवा कांग्रेस को आज एक मुहिम चलानी पड़ रही है, एक ऐसा मूवमेंट चलाना पड़ रहा है जिसमें हमने नारा दिया है रोज़गार दो।
आपने हमारे मैनिफेस्टो की बात को उठा करके, उस पर हथौड़ा चला करके, बिल्कुल ठीक है ये कहा था कि इन्होंने अपना वायदा पूरा नहीं किया, मैनिफेस्टो उठा उठा कर देख लीजिए, मगर आज बात आपके मैनिफेस्टो की है, आज बात आपके वायदों की है जो आपने हमारे युवाओं से किए थे, उन युवाओं से जिन्होंने बड़ी उम्मीद से आपकी तरफ देखा था। वो युवा जो आपके startup India, stand up India, skill India, digital India के वायदों को लेकर के आपसे आइडियाज़ लेके कि सीवेज से गैस बनाएंगे और उस पर समोसे तलेंगे, ये लेकर के भी चल पड़े थे बेचारे। मगर एमएसएमईज़ का तो आपने बंटा धार कर दिया जब आपने अनप्लान्ड लॉकडाउन किया, एक अव्यवस्थित लॉकडाउन जिसमें किसी को नहीं पता कि हम क्या करें। लॉकडाउन करना बिल्कुल एक सही फैसला था, कांग्रेस उसके विरुद्ध में विरु, उसके विरुद्ध नहीं है, मगर हमारा सवाल ये है कि क्या इसे बेहतर प्लानिंग से नहीं किया जा सकता था? क्या इसकी व्यवस्था बेहतर नहीं हो सकती थी? क्या इसकी व्यवस्था इस इस प्रकार से नहीं सोची जा सकती थी कि वो युवा, जिन युवाओं को आपने 2016 में खुद ही डिमोनेटाइजेशन का दांव फेंक करके आप ही ने सुझाव दिया था कि हम डिजिटल इंडिया पर चलेंगे, हम स्किल इंडिया करेंगे, हम आत्मनिर्भर बनेंगे। इंदिरा गांधी जी के 1973 में दिए गए नारे को दोहराते हुए आपने इस बीच में ये भी कहा कि हम आत्मनिर्भर बनेंगे, लेकिन उन आत्मनिर्भर युवाओं को जिन पर आपने ये लॉकडाउन की, अनप्लान्ड लॉकडाउन की कटार चला दी, उनका क्या? उनके लिए कौन जवाबदेह है? आज आप उनके नारों की तरफ कान बंद कर कर बैठे हुए हैं। आपने तो युवाओं ने जब अपने मन की बात आपसे साझा करना चाहिए, देखिए भाषण एक तरफा होता है और बातें दो तरफा, बातें अकेला एक व्यक्ति नहीं कर सकता। अब जैसे यहाँ पर आप मुझसे बात पूछ रहे हैं, आप कोई बात कह रहे हैं, मैं अपनी बात कह रही हूँ, आप सुन रहे हैं और इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दें, ये लाजमी है। तो जब युवाओं ने अपने मन की बात आपके यूट्यूब चैनल पर डिसलाइक्स करके करनी चाहिए, क्योंकि आप नीट जी की उनकी बातों को, उनके नारों को, नीट जी को पोस्टपोन करने की बात को नहीं सुन रहे थे और आप उल्टा खिलौने बनाने की, गेम्स बनाने की बात करने लगे अपने मन की बात में, तो युवाओं को डिसलाइक के माध्यम से, कमेंट्स के माध्यम से अपनी बात कहने का एक प्लेटफॉर्म मिला। लेकिन ये क्या, आपने तो उसे भी बंद कर दिया। आपने तो एक हफ्ते का भी वक्त नहीं लिया, अगले हफ्ते की आपकी मन की बात आने से पहले आपने तो डिसलाइक्स का, कमेंट्स का सेक्शन, सेगमेंट ही हटा दिया यूट्यूब से। ये किस तरह का लोकतांत्रिक फैसला था? ये सरकार के प्रतिनिधि की ओर से क्या एक संदेश था हमारे देश के युवाओं को कि आप सिर्फ मौन धारण करके बैठें, मुंह पे चुप्पी साध करके, नहीं तो आप लोगों के राइट टू एक्सप्रेस के रास्ते बंद कर दिए जाएंगे। सिरे से आपके एक्सप्रेशन को, आपके प्रतिक्रियाओं को खारिज कर दिया जाएगा। लेकिन सरकार ये बात जान ले कि ये 21वीं सदी का युवा है, ये 21वीं सदी का नौजवान है और ये अपनी बात को कहना जानता है। ये 2014 के आपके उस भाषण में और आज के आपके इस फैसले में फ़र्क करना जानता है। ये आज का जो युवा है ये मन की बात और मनमानी की बात में भी अंतर जानता है। तो इसलिए जो सरकार के प्रतिनिधि ने बात की वो सरकार की बात है। जो 21 तारीख को कांग्रेस धरना प्रदर्शन करने जा रही है, जो युवा कांग्रेस की ओर से रोजगार दो के नारे को लेकर धरना प्रदर्शन होने प्रदेश भर में, देश भर में होने जा रहा है, वो युवा के मन की बात, नौजवान के मन की बात है और आपकी मनमानी की बात के विरुद्ध है। वैसे ऐसा मैंने तो अपने प्रधानमंत्री जी की बात से प्रेरणा लेकर के बताया कि वाकई जिस देश में किसान बेहाल है वहाँ किसी भी सत्ताधारी पार्टी की दोबारा वोट मांगने की हिम्मत कैसे होती है। बेशर्मी की कोई हद तो होती है। किसान परेशान हैं, किसानों के कल लाठीचार्ज में घायल हुए हुए न जाने कितने ही सैकड़ों अनगिनत वीडियोस हमारे सामने आए, फोटोज़ हमारे सामने आए। वो किसान जो फसल उगाते हैं, उसे हार्वेस्ट करते हैं तो हमारे घर में रोटी बनती है। वो किसान जिनकी आत्महत्याओं की बात तो हम नहीं उठा पा रहे, लेकिन उनके ऊपर लाठी बरसाने की हिम्मत रखते हैं। अजी बेशर्मी की कोई हद तो होती है। आज बहुत सारे संदेश आए, एसएमएसेस आए हमारे पास, जिसमें आम जनता ने, लोगों ने कहा कि दुष्यंत चौटाला फेल हो गए। खैर मेरे हिसाब से तो दुष्यंत चौटाला उसी दिन फेल हो गए थे जिस दिन उन्होंने जनमत को ठुकरा करके जिस पार्टी को, जिन लोगों को जनता ने ठुकराया था उनके साथ चले गए थे। बस उनके छोटे भाई ने तो आज उसी बात को अपने वक्तव्य में रखा है। उनके छोटे भाई तो शायद जनता की आवाज़ बन के आज बोल रहे हैं। कहा था कि अब की बार 75 पार नहीं, अब की बार तो हम यमुना पार करवाएंगे, और फिर खुद ही खुद ही नाविक बन के उनको वापस लेकर आ गए, जबकि जनता ने सीधे सीधे उन्हें रिजेक्ट किया था। तो जनता को रिजेक्ट करने वालों का क्या हश्र हुआ है, इतिहास उसका गवाह है, और इधर भी होगा। आ, चुनाव बहुत चुनाव कभी भी बहुत दूर नहीं होता है। अभी तो फ़िलहाल बड़ौदा चुनाव आगामी है ही, उसमें नतीजे सामने देखने को मिल जाएंगे। जनता की जो बात है, जो जनता का जनादेश है, वो देखने को मिल जाएगा। बाकी एक बात जो यहाँ पर अंकित की जा सकती है वो ये है कि जिनकी दादी ने अपनी मृत्युशैया पर बैठे हुए ऐसे वीडियोस बनाए हों और ये कहा हो कि ये जो भी बातें उनके बारे में कही, वीडियोस जग जाहिर हैं, अवेलेबल हैं, कोई भी देख सकता है। जो बातें कही गई वो बहुत सराहनीय नहीं हैं। और थोड़े में ज़्यादा समझ लेने वाली बात ये है कि जनादेश के विरुद्ध जाने वाले को जनता खुद ही जवाब दे देती है। जो अपने बाप दादा का ना हो सका, जिनकी दादी ने उनके बारे में ऐसा बयान दिया, उनके ऊपर जनता कितना भरोसा कर पाएगी, ये तो जनता को देखना होगा। सॉल्यूशन तो डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में जो वन स्टॉप सॉल्यूशन हमेशा है वो है संवाद, बातचीत। आपको जनता ने चुनकर प्रतिनिधि बनाकर ऊपर भेजा है, आप चुनाव के माध्यम से आए हैं, आप कोई इनहेरिटेड सत्ता लेकर तो नहीं आए हैं। तो अगर आपने अध्यादेश बिना लोगों को कॉन्फिडेंस में लिए आप ले भी आए हैं, आपने विधानसभा में पारित कर भी दिया है, आपने अपनी सभा में अपने मीटिंग्स के माध्यम से उसको घोषित भी कर दिया है, तब भी जब आपने देख लिया कि पिछले दो महीने से आंदोलन चल रहे हैं, कोरोना के बावजूद, इस इन्फेक्शन, इस लॉकडाउन के बावजूद जब किसान आंदोलन करने से नहीं हट रहे हैं, यानी कि कोई संजीदा समस्या है, यानी कि कहीं ना कहीं कोई संकट किसानों को महसूस हो रहा है। जो किसान खेत के अंदर हल चलाने में अपना समय बिताता है, अगर वो सड़क पर उतर उतर कर आंदोलन करने जा रहा है, इसका मतलब कि कुछ संजीदा ज़रूर है, क्योंकि वो अपने कीमती समय में से, वो समय जो वो खेत में लगाता उस समय में से निकाल कर वहाँ आंदोलन करने में लगा रहा है, तो इसका मतलब कुछ संजीदा बहुत सीरियस प्रॉब्लम है। लेकिन आपने उसको पहले तो नकारा ही, उसके बाद कल जब उन्होंने आंदोलन करने का तय किया और वो वहाँ पहुँचे, तो बजाय कि उनको ये आश्वासन दिलाने के कि हम आपकी बात सुनने को तैयार हैं, आप अपने कुछ मुख्य लोगों को हमारे पास भेजिए, एक डेलीगेशन बना करके किसी तरह से उसको वो करते, बजाय उसके उन्होंने इसको लाठीचार्ज के माध्यम से फिर एक बार चुप्पी लगवाने के लिए उन्होंने ये काम कर दिया, उनको घायल अवस्था में वहाँ पर छोड़ दिया। न जाने कितने ही सैकड़ों किसान भाई हमारे घायल हो गए। तो अब ये बताइए कि खेतों में जाकर क्या हमारे नेता काम करने वाले हैं उन किसानों की जगह जिन पर आपने लाठियाँ चलवा दी? ये डेफिनेटली ये कोई सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच नहीं है। पहले प्रधानमंत्री जी डिसलाइक का बटन हटवा देते हैं, कमेंट्स का बटन हटवा देते हैं, फिर मुख्यमंत्री जी भी आगे उसी का पालन करते हैं, फिर ये लोग ये मान के चलते हैं that it is just all right, ये ठीक है अगर हम जनता को चुप करवा दें, तो जनता के संवाद के सारे रास्ते अगर हम डायलॉग को बंद कर दें तो that is all right. It is not all right. ये बिल्कुल उचित नहीं है, ये बिल्कुल गैर कानूनी भी है, ये गैर संवैधानिक भी है, ये अनैतिक भी है।
अब आप देखिए ना, हाल ही में पिछले लगभग पंद्रह दिन के अंदर ही एक तारीख को नीट जी की परीक्षा करवाई गई। अब नीट जी की परीक्षा हो सकती है, हम अपने विद्यार्थियों के स्वास्थ्य को संकट में डाल सकते हैं, मगर संसद में, विधानसभा में प्रश्नकाल नहीं हो सकता। नीट जी की परीक्षा हो सकती है पर प्रश्नकाल नहीं हो सकता। आप प्रधानमंत्री जी के मन की बात को लाइक कर सकते हैं पर डिसलाइक नहीं कर सकते। आप पीएम केयर्स फंड में पैसा तो डाल सकते हैं पर सूचना का अधिकार नहीं है। आप उस पर आरटीआई फाइल नहीं कर सकते। कोई कर देता है तो उसको सुनने को मिलता है कि पीएम केयर्स फंड के अंदर डाला गया पैसा कहाँ गया, उसको जानने का आपको कोई अधिकार नहीं है। जबकि ऑलरेडी एक प्रधानमंत्री के नाम से फंड चलता है जिसके पीएम रिलीफ फंड के अंदर ऑलरेडी पैसा जाता है, बावजूद उसके एक नया फंड चलाया गया, उसमें पैसा गया, पर आपको सूचना का अधिकार बिल्कुल नहीं है। आप लेकिन यही कहते रहिएगा, जनता लेकिन यही कहती रहे कि भाई विपक्षहीन लोकतंत्र है। जब तक जनता नहीं जागेगी, जब तक मैं, आप, हम में से हर एक समाज का सदस्य जब तक अपनी इस ताकत को नहीं पहचानेगा कि यदि लोकतंत्र में सच्चे मायने में कोई ताकत है तो वो है लोक, लोग जो हैं, लोकतंत्र। हम सही मायने में विपक्ष हैं। यदि हम अपने अंदर की इस ताकत को पहचान जाएंगे तो कोई भी सत्ता हो, कोई भी पार्टी हो सत्ता में, कोई भी पार्टी विपक्ष में बैठी हुई ना बोल रही हो, आप शिकायत करने की बजाय कृत्य करें, कर्म करें। ये बात ठीक है कि आपने चुन के अपने प्रतिनिधि भेजे सरकार चलाने के लिए, पर वो नहीं कर रहे काम। ये भी मान लेते हैं कि विपक्ष भी जो है वो दंतहीन है, नहीं कुछ कर रहा, तो आप और मैं, हमें अपनी आवाज़ उठाने से कौन रोकता है? नीट जी के परीक्षार्थियों ने अपनी आवाज़ उठाई, मगर आप, मैं, हम अपने घर के कंफर्ट जोन में बैठे रहे। ये तो वैसा ही है जैसे दिए तले अंधेरा। दिया रोशनी हम, प्रकाश हम हैं, हम लोग, हम जनता, हम प्रकाश हैं। दिए का असली प्रकाश हम हैं, फिर भी हम दिए के तले बैठकर सोच रहे हैं कि दिए तले अंधेरा है। इसलिए मेरा संदेश तो अपने सभी फेलो सिटीजन्स को, अपने सहनागरिकों को यही है कि अपने अंदर की ताकत को पहचानिए। फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, एक यूट्यूब का डिसलाइक बटन और कमेंट सेक्शन ही तो हट गया है ना। फेसबुक, ट्विटर और बाकी के सब जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, यूट्यूब पर भी आपकी और मेरी आवाज़ उठाने के सभी प्लेटफॉर्म्स खुले हैं। अपने से ऊपर उठ के सोचिए, देश को लेकर सोचिए, अपनी आवाज़ उठाइए, अपनी ताकत को पहचानिए। जय हिंद।